अगनी सामक अगनी सामक एक पोट्रेबल डिवाइस है जो आग को बुझाने के लिए पानी, फॉर्म, गैस या अन्य समागरी का फवारा छोड़ता है और ट्रेबल डिवाइस का अर्थ है कि लाने ले जाने योगुब करन जैसे स्मार्टफून, पावर बैंक, लेफ्टोप, एक्सेटरा अगनी सामक को जानने से पहले आग के बारे में कुछ महतपूर्ण बाते हैं उन्हें जान लेते हैं आग के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है पहला गर्मी का स्रोप दूसरा दहनसील पदार्थ तीसरा ऑक्सिजन यहां दहनसील पदार्थ का अर्थ है इंधन जो पदार्थ जल कर उसमा और प्रकास देता है उन्हें ही दहनसील पदार्थ कहते हैं आग के चार प्रकार हैं स प्रकार की आग बहुत ही खातक होती है क्योंकि यह हमें आग से दिखाई नहीं देता है धातु में लगने वाले किसी वी प्रकार की आग स्रेनी डी में आती है अब आते हैं मेन टोपिक अगनी सामक क्या है अगनी सामक एक बहुत ही महत्पूर्ण उपकरन है जिसका इस्तमाल आग बुझाने या आग को काबू करने के लिए होता है जादतर आग अलेक्टिकल सौर्ट सर्किट के बज़र से लगती है अगर कोई कमपणी फैक्टरी या किसी प्रकार का होस्पिटल या ओपिस सभी जाता है जैसे पेपर कपड़ा लकड़ी कि अगर आग अलेक्ट्रिकल उपकर्ण में लगी हो या फिर रोसोई में और जोर्नल सील पदार्थ में लगी हो तब वाटर इस्टिंग्यूसर का रंग लाल होता है इसका इस्तमाल लकड़ी से बनी इमारत में होस्पिटल में इस इसका इस्तमाल बंद जगा पर नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें से निकलने वाला ड्राइप ओडर आग, कान, नाग और मुं में जा सकता है उसकी वज़ा से सांस लेने में दिक्कत आ सकती है इसका लेबल कलर जो होता है वो नीला होता है अगडी सामक का तीसरा प्रकार ह इसका इस्तमाल स्रेनी ए और स्रेनी बी की आग बुझाने के लिए किया जाता है यह अगनी सामक चल से भड़ा अगनी सामक जैसा ही काम करता है क्योंकि इसमें भी पानी होता है और आग के बीच में दिवार का काम करती है इसका इस्तमाल लक्री से बनी इमारतों में खुद अगनी सामक इसका इस्तिमाल पर्थम रूप से एलेक्ट्रिकल उपकरणों में या एलेक्ट्रिक वज़से लगने वाली आग को बुझाने के लिए किया जाता है। उपरी भाग में नोसल के पीछे एक पीन लगी होती है और सेप्टी लॉक होता है। उसे निकाल दे। उसके बाद हैंड ग्रिप को दबाने से अगनी सामक के नोसल से मैट्रिकल बाहर आ जाएगा। नोसल को उसी दिशा में रखे जहां आग लगी हो। इस प्रक्रिया को पा अगनी में इंधन मिलाना, अगनी से इंधन अलग करना, जल का उपयोग करके तापमान कम करना, अगनी को ऑक्सिजन की आपुरती से अलग करना। हमारा सही उत्तर होगा ओप्संटी क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया था कि आग के लिए तीन चीजों की जरूरत होती पहला गर्मी कस्रो, दूसरा धनसील पदा, तीसरा ऑक्सिजन, इस तीनों चीजों में से कोई भी एक चीज ना हो तो आग नहीं लगी दूसरा प्रस्थ, निमलिखित में से अगनी रोधक का उपयोग करने का सही कर्म क्या है? ओप्संट ए, ओप्संट बी, ओप्संट सी य संकरित्वब, हमारा सही उत्तर होगा हेलोन प्रकार, क्योंकि विदूतियों करण में लगी आग को बुझाने के लिए कारबन डाय ओक्साइट अगनी सामक का यूच करते हैं, उसी का दूसरा नाम है हेलोन